जय हिंद साथियों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो क्या है, लैंगिक जनन, और इसके बाद हमारा है अलैंगिक जनन। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि यहाँ पर मैं पौधों में जनन पढ़ रहा हूँ। तो पौधों में जनन में हम बात करने वाले हैं लैंगिक जनन, और इसके बाद हम बात करेंगे अलैंगिक जनन। तो आइए इसको हम देख ही लेते हैं कि आखिर ये है क्या। तो आप यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, आपको दिख क्या रहा है। नंबर वन है पहला साथियों कि जनन। आखिर ये जनन होता क्या है? लैंगिक जनन को और अलैंगिक जनन को समझने से पहले आपको समझना पड़ेगा जनन। मतलब हम ये कहना चाहते हैं कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, लैंगिक, और यहाँ पर लिखा हुआ है जनन। तो आइए इसको जनन समझ लेते हैं, इसके बाद हमें समझने में थोड़ी सी दिक्कत नहीं होगी। तो यहाँ पर आप आसानी से देख सकते हैं मैंने लिख क्या रखा है, जनन। तो यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा। तो गाइज यहाँ पर आपको इजी वे में परिभाषा में दिख क्या रहा है, यहाँ पर अपने ही जैसा कोई भी जीव जीवों का जन्म देते हैं तो वो आपको क्या कहलाता है, जनन कहलाता है। जी हाँ, जनन आपको याद रखना है। जनन जिसका इंग्लिश में हम बात करें तो रिप्रोडक्शन होता है, ठीक है। तो रिप्रोडक्शन क्या है गाइज, तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने इजी वे में परिभाषा लिख रखा है। तो यहाँ पर इजी वे में मैंने लिखा क्या है कि अपने ही जैसा कोई भी जीव, या छोटे बड़े गाय भैंस कुत्ता, आप देख सकते हैं मनुष्य और कोई भी जीव आप ले लीजिए, छोटे से लेके बड़े जीव, वे सब क्या होते हैं, अपने ही जैसा जीवों का जन्म देते हैं। तो गाइज वो आपको क्या कहलाता है, जनन कहलाता है। तो क्या आपको जनन समझ में आया? अगर आ गया हो तो चलिए अब हम आगे की चीज़ों को सीखते हैं, ठीक है। बस आपको ये चीज़ ख्याल रखना है कि दुनिया के कोई भी जीव अपने ही जैसा क्या करते हैं, संतान उत्पन्न करते ही करते हैं। या आप पेड़ को ही ले लें, पेड़ अपने जैसा क्या जीवों का उत्पन्न करते हैं, जी हाँ करते हैं। तो आइए अब हम समझते हैं लैंगिक जनन और अलैंगिक जनन। अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो वीडियो को रोकिए और आसानी से इससे लिख लीजिए। तो आइए यहाँ पर आगे चलते हैं। तो यहाँ पर आपको आसानी से दिख रहा है क्या, वो है जनन की विधि। जी हाँ, जनन की विधि। तो यहाँ पर जनन की विधि में हमारा पहला क्या है, लैंगिक जनन, और दूसरा है अलैंगिक जनन। तो अब इसको देखिए गहराई से हम समझते हैं और बहुत ही आसानी से आपको समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर मैंने लिख क्या रखा है, लैंगिक जनन, ठीक है। लैंगिक जनन मैंने लिख रखा है। लैंगिक जनन का इंग्लिश क्या होता है, sexual reproduction. तो यहाँ पर आप ख्याल रखिए लैंगिक जनन। अब आप यहाँ पर परिभाषा में देखेंगे तो इतना आसान है कि आप बिल्कुल समझ ही जाएंगे। तो यहाँ पर लैंगिक जनन में लिखा क्या हुआ है परिभाषा, कि नए पादप बीजों से प्राप्त होते हैं। मतलब यहाँ पर यह कह रहा है कि अगर हमको कोई भी पादप प्राप्त करना है तो बीज डालकर ही हम नया पादप प्राप्त कर सकते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं परिभाषा में मैंने लिखा है कि नए पादप बीजों से प्राप्त होते हैं। जैसे यहाँ पर सरसों, सरसों के बीज होते हैं, जी हाँ सरसों के बीज होते हैं। बीज डालते हैं तो वो नया उत्पन्न होता है, नया जीव उत्पन्न होता है। तो बीजों से जो नया जीव उत्पन्न करते हैं तो ऐसे जनन को हम क्या बोलते हैं, लैंगिक जनन बोलते हैं।
तो यहाँ पर हम पौधों में जनन पढ़ रहे हैं तो आपको समझना ज़रूरी है। तो गाइज लैंगिक जनन में बस आपको ये चीज़ ख्याल रखना है कि नए पादप को उगाने के लिए हमें बीजों की ज़रूरत होती है। तो यहाँ पर देख सकते हैं नए पौधों को यहाँ पर मैंने लिख रखा है नए पादप बीजों से प्राप्त होते हैं। तो जैसे धान, सरसों, ये सब के बीज होते हैं, तो इनसे हम नए पादप क्या करते हैं, प्राप्त करते हैं। जैसे में आप गेहूं भी देख सकते हैं, मक्का भी देख सकते हैं, बाजरा भी देख सकते हैं, सेम और इत्यादि आप आसपास भी देख सकते हैं आसानी से। ओके, तो लैंगिक जनन समझ में आया कि नहीं आया? बस आपको छोटा सा टॉपिक याद रखना है कि नए पादप को उगाने के लिए हमें बीज की ही ज़रूरत होती है। तो ऐसे जनन आपको क्या कहलाता है, लैंगिक जनन, लैंगिक जनन कहलाता है। ओके, तो आइए अब हम समझते हैं अलैंगिक जनन। तो लैंगिक जनन आ गया हो तो अलैंगिक जनन कुछ नहीं है। गाइज यहाँ पर लिखा क्या हुआ है, अलैंगिक जनन है। अलैंगिक जनन यहाँ पर लिखा हुआ है, तो इसका इंग्लिश क्या है, asexual reproduction. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने बहुत ही आसानी से परिभाषा लिख दिया है। वो क्या है, तो यहाँ पर देखिए पौधे बिना बीज के ही नए पौधों को जन्म कर सकते हैं। तो ऐसे जनन आपको क्या कहलाते हैं, अलैंगिक जनन कहलाते हैं। मतलब गाइज यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि हमें नया अगर पादप उगाना हो तो वहाँ पर बीज का ज़रूरत ही नहीं है। जी हाँ, क्या आपने आलू का बीज देखा है? नहीं देखा है। आलू हो गया, गुलाब हो गया, गन्ना हो गया, ये सब अपना अपने ही जैसा नए पदार्थ उगाते हैं। जी हाँ, उगाते हैं। तो ऐसे जनन कर जो करते हैं वो आपको क्या कहलाते हैं, अलैंगिक जनन कहलाते हैं। तो अलैंगिक जनन आपको समझ में आया कि नहीं आया? बस परिभाषा को आप देखिए और आसानी से समझ सकते हैं। पौधे जो होते हैं बिना बीज के ही नए पौधों को जन्म कर सकते हैं। तो आपने आलू का बीज नहीं देखा, गुलाब का बीज नहीं देखा, लेकिन फिर भी वे अपने ही जैसा उत्पन्न करते हैं ना जीव। जी हाँ, करते हैं। तो ऐसे जनन को हम क्या बोलते हैं, अलैंगिक जनन बोलते हैं। ओके, उम्मीद है आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ सीख मिल गया हो। अगर आपको यहाँ तक की चीज़ें में से अगर कोई भी चीज़ दिक्कत लगा हो तो वीडियो के नीचे ज़रूर लिखिएगा, ठीक है। तो bye bye, take care, best of luck, बने रहिए और जुड़े रहिए और हमें सपोर्ट करो यार, सपोर्ट की ज़रूरत है, अन्यथा डिसलाइक मारो और यहाँ से निकल पड़ो। Bye bye, take care.